तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें क्या है। तो देखो ये क्वेश्चन एक लंबा क्वेश्चन है, लेंदी है, तो घबराना नहीं, इसको हम लोग अच्छे से करते हैं। तो इसमें ये कहते हैं कि gravitational field in a region, अलग अलग पार्ट में एक क्वेश्चन, इसके कई पार्ट हैं। तो इसका जो पहला पार्ट ए है वो कहते हैं gravitational field किसी रीजन में आपको पहले से ही डिफाइन दिया है five I cap plus twelve J cap, two dimensional field है, एक्स में भी है वाई में भी है, ऐसे अपनी फील्ड जो है एक्स में भी है और ये फील्ड वाई में भी है, तो वाई में भी ट्वेल्व जे है और ये फाइव आई कैप है, ऐसा ये बता रहे हैं, ठीक है। तो ये कहते हैं फाइंड द मैग्नीट्यूड। अब करना क्या है कि मैग्नीट्यूड हमें निकालना है, magnitude of the gravitation force acting on a particle of two K G placed at the origin. तो पार्ट, पहले पार्ट में जो है ओरिजिन पे हम लोग ये पार्ट पे ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, तो ओरिजिन पे हमें एक मास रखे, यहाँ पर हमें एक मास रखे और इस मास की जो वैल्यू है वो बेसिकली टू के जी है बच्चों। तो इस पे लगने वाला जो फोर्स है वो मैं आपको सिंपल सा पढ़ाया हूँ, किसी भी बॉडी पे जो फोर्स है वो मास और मल्टीप्लाइड बाई उस पर लगने वाला जो नेट फील्ड है अगर मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो प्रॉब्लम क्या होता है, सॉल्व हो जाता है, उस पर लगने वाला फोर्स निकल जाएगा। तो अगर मुझे फोर्स चाहिए तो मास तो टू के जी है, तो यहाँ पर नेट फील्ड की वैल्यू कितनी है तो वो मैं अगर निकाल लूँ तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो मास टू के जी है, नेट फील्ड कितना आ जाएगा भाई, फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर अंडर रूट वेक्टर का मैग्नीट्यूड। भाई ये जो फील्ड है, यहाँ जो फील्ड आया था ई, तो इस फील्ड ई का मैग्नीट्यूड कितना होगा भाई, वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना कैसे लेते हैं, फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर सब कुछ अंडर रूट। तो जब ये पूरा सॉल्व करोगे तो फाइव का स्क्वायर और टू का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा, two multiplied by one sixty nine under root, मतलब ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाइड बाई थर्टीन, मतलब ट्वेंटी सिक्स न्यूटन इस पे फोर्स लग रहा होगा। और वो फोर्स कौन लगा रहा है भाई, तो वो फोर्स लगा रहा है gravitational field उस पार्टिकल पे, ये फोर्स इधर, और इसका रिजल्टेंट, इस फोर्स का लगने वाला का जो रिजल्टेंट है इधर ही कहीं आएगा, क्योंकि ये जो, ये जो फोर्स है एक इधर लगेगा एक इधर लगेगा, तो ये इनका रिजल्टेंट इधर ही कहीं कुछ थीटा डिग्री पे जाएगा, वो आप निकाल सकते हो। तो नेट फोर्स इतना लगेगा और इसकी वैल्यू हम निकालिए। अब इसका पार्ट बी, तो पार्ट बी पहले पढ़ो अच्छे से, देखो क्या कहता है। तो चलो बी पार्ट में देखते हैं। तो बी पार्ट में बेसिकली जो है ये कहते हैं find the potential part B. अगर इसका मैं पार्ट बी सॉल्व करता हूँ तो पार्ट बी में, पार्ट बी मतलब बी वाले पार्ट में दो पार्ट है, तो हमें पोटेंशियल निकालना है कहाँ पर, ये जो पॉइंट है ट्वेल्व कामा जीरो और जीरो कामा फाइव पर पोटेंशियल निकालना है। If the potential at origin to be taken zero, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है वो उसको मैं वेक्टर फॉर्म में लिख लेता हूँ। तो ये है five I cap plus twelve J cap ये दिया हुआ, तो पोटेंशियल फील्ड से कैसे रिलेटेड है और हमें निकालना है इनिशियली जो है, इनिशियल देखोगे तो ओरिजिन पे, हाँ ओरिजिन अगर तुम चाहो तो यहाँ पर मैं तुम्हारे लिए बना देता हूँ कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो ये ओरिजिन पर पोटेंशियल जीरो लेना है, मतलब यहाँ ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है इस पे जीरो कामा जीरो ओरिजिन है और ये इनिशियल पोटेंशियल है। और ट्वेल्व कामा जीरो कहाँ आएगा, तो ट्वेल्व कामा जीरो आएगा, ये है ट्वेल्व कामा जीरो। तो एक पार्टिकल को मैं ये फाइनल पोटेंशियल यहाँ पर है, तो इसकी हमें पोटेंशियल निकालनी है, जबकि इनिशियल पोटेंशियल की इसकी जो वैल्यू है वो पहले से जीरो असाइन दिया हुआ है। तो ये वही निकाल सकता है जिसको फील्ड और पोटेंशियल में रिलेशन पता हो भाई। तो फील्ड और पोटेंशियल में क्या रिलेशन होता है, सिंपल सी बात है, आई होप कि सबको याद होगा फील्ड और पोटेंशियल में रिलेशन। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होती है minus D B over D R, ठीक है। अगर इसका देखोगे तो minus D B is equal to E dot D R, ऐसे भी इसको लिखते हैं हम लोग वेक्टर फॉर्म में। अब इसको हम इंटीग्रेट कर देंगे प्रॉपर लिमिट लगा के। तो जब मैं इसको प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट करूँगा तो यहाँ इनिशियल पोटेंशियल आ जाएगा और यहाँ फाइनल पोटेंशियल आ जाएगा। तो minus final potential minus initial potential ये वाला आ जाएगा, और इधर आ जाएगा इंटीग्रे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू। इलेक्ट्रिक फील्ड कितना बोलो, five I cap plus twelve, twelve J cap और ये डॉट डी आर। लेकिन डी आर तो एक जनरल वेक्टर था ना यार, डी आर क्या था, एक जनरल वेक्टर था। तो इस डी आर को मैं जनरलाइज कर देता हूँ, तो ये इन द फॉर्म ये, तो five I cap is equal to plus twelve J cap, तो डॉट जो है, अब डॉट तो इलेक्ट्रिक एक्स एक्सिस में है, तो जब एक्स एक्सिस में है तो जनरलाइज फॉर्म में ये जो इंटीग्रेशन है तो एक्स एक्सिस में डी एक्स आई कैप है, डी एक्स आई कैप है और डी वाई जे कैप है, और जेड रहता तो जी डी जेड के कैप होता। तो फाइनली जब इसको तुम देखोगे तो ये फाइनली इंटीग्रेशन आएगा फाइव डी एक्स और plus integration of twelve D Y. तो यहाँ से अब लिमिट देखो तो ये म-, यहाँ से minus final potential minus initial potential. तो यहाँ से जब तुम देखोगे तो डी एक्स, एक्स की लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगी, तो देखो शुरू शुरू में देखो एक्स की लिमिट कहाँ से, एक्स इक्वल टू जीरो से ट्वेल्व तक और वाई की वैल्यू जीरो से जीरो तक। तो लिमिट देखो कहाँ से कहाँ तक चेंज हुआ, तो एक्स की value x equal to zero से ट्वेल्व तक इंटीग्रेशन होगा, देखो कहाँ से कहाँ चेंज हुआ, और ये जीरो से जीरो। तो फाइनली जब इसको फाइव कॉमन लोगे और एक्स आएगा और ये लिमिट जाएगा जीरो से ट्वेल्व और ये प्लस जीरो हो जाएगा। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो माइनस फाइनल पोटेंशियल की वैल्यू ये जीरो इनिशियल फाइनल पोटेंशियल चाहिए बच्चों, सॉरी इसमें गलती हो गया, तो फाइनल पोटेंशियल हमें चाहिए। तो अगर तुम देखोगे तो फाइनल पोटेंशियल चाहिए, इनिशियल पोटेंशियल ओरिजिन पे जीरो था और यह आ जाएगा फाइव और ये ट्वेल्व माइनस जीरो, तो बारह पचे कितना होता है साठ। तो यहाँ पर देखोगे आप फाइनल पोटेंशियल की वैल्यू आ जाएगी माइनस सिक्सटी आ जाएगा। तो माइनस सिक्सटी जो है आ, ये this is the final potential of the point इस यहाँ कोऑर्डिनेट जिसका कोऑर्डिनेट था ट्वेल्व कामा जीरो और इनिशियल पोटेंशियल जिसका कोऑर्डिनेट जीरो कामा जीरो था उस पर जीरो होगा। तो this is the basically solution of the part B. लेकिन इसमें एक और पार्ट है पोटेंशियल निकाल, देखो ये बड़ा सवाल है, तो इसमें एक और पार्ट है, अगर इनिशियल पोटेंशियल है जीरो कामा फाइव पर भी पोटेंशियल निकालना, तो जीरो कामा फाइव पर पोटेंशियल कैसे निकालना है, तो चलो निकालते हैं। तो ये कहते हैं कि यहाँ पार्ट बी का ही, बी का ही पार्ट टू है, तो बी का पार्ट टू इस तरह से। तो बी के पार्ट टू में तुम देखोगे कि अगर तुम यहाँ पे देखोगे अब zero comma five, zero comma five कहाँ आएगा भाई, तो ये जीरो, हाँ जीरो कामा फाइव ये है, तो ये हमारा फाइनल पोजीशन है और ये हमारा इनिशियल पोजीशन है और इस पॉइंट पर पोटेंशियल जीरो जीरो है। तो जनरलाइज फार्मूला क्या है, electric field E is equal to minus D B over D X, तो ये is equal to minus D B over E D R या वो जो भी है ए डॉट है, ये एक जनरलाइज फार्मूला है, ठीक है ना। अब इसको और ज़्यादा जो जनरलाइज तुम देखोगे तो इसको जो अगर थियरी तुम्हारे सर ने पढ़ाए होंगे तो तुम आई होप कि तुम सारे इस फार्मूले को अच्छे से पढ़े होगे। तो अगर अच्छे से पढ़े होगे तो इस फार्मूले को तुम ऐसे भी लिख सकते हो। तो जनरलाइज फॉर्म में इस फार्मूले को रख सकते हो कि electric field along the X axis I cap plus electric field along Y axis J cap plus electric field Z axis K cap और dot D X I cap D Y J cap और डी जेड के कैप, ठीक है। तो ये बेसिकली एक जनरलाइज फार्मूला है और E is equal to minus D B का। तो ये जो फार्मूला है यही यहाँ पर अप्लाई हो रहा है, ऊपर वाले भी क्वेश्चन में ये लगा था और अभी मैं पूरा लिख दिया हूँ। तो अगर फाइनल देखो इनिशियल पोटेंशियल कितना था, एक्स की वैल्यू कितनी थी जीरो, फाइनली एक्स की वैल्यू कितनी रही जीरो, ठीक है। और इनिशियल, हाँ इनिशियल देखोगे इनिशियल वाई की वैल्यू कितनी थी जीरो, फाइनली वाई की वैल्यू कितनी हो गई फाइव। तो ये क्या है, ये फाइनल वैल्यू है, तो फाइनल वैल्यू है और ये अपनी इनिशियल वैल्यू थी।
ये अब इसे कोई मतलब नहीं है, पाथ इंडिपेंडेंट होता है, ऐसे ले जाते हो, इट डजेंट मैटर। तो फाइनली तुम देखोगे तो अब इस वाले फार्मूले को लगाओ, तो इस वाले फार्मूले को लगाओगे तो integration of final initial potential से फाइनल पोटेंशियल और माइनस साइन लगा देते हो और डीवी इंटीग्रेट कर देते हो और फाइनली इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू रख दो। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी थी भाई, five I cap plus twelve J cap और प्लस टू डायमेंशनल फील्ड है, तो टू डायमेंशनल फील्ड है तो ये मैं डी एक्स आई कैप और डी वाई जे कैप की वैल्यू डाल रहा हूँ। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब इसको इंटीग्रेट करोगे तो फाइव डी एक्स और plus integration twelve D Y की वैल्यू मिलेगी। अब लिमिट डालो, प्रॉपर लिमिट डालो और इधर इंटीग्रेट करोगे तो minus V final minus V initial, तो हमें वी फाइनल चाहिए इस केस में, तो वी फाइनल चाहिए तो माइनस वी फाइनल की वैल्यू चाहिए, वी इनिशियल जीरो है। और यहाँ से तुम देखोगे, यहाँ से तुम देखोगे तो x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक चेंज हो रही, तो जीरो से जीरो x जा रहा और y जीरो से फाइव जा रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर तुम देखोगे तो ये तो बना जीरो और ये बना जो है, हाँ ये बेसिकली तुम देखोगे तो ये कितना बना, तो उस चीज़ को तुम देखोगे जीरो और ये जब इंटीग्रेट हो गए ये ट्वेल्व बाहर आ गया और ये इंटीग्रेशन y है और ये जीरो टू फाइव गया। तो तुम जब इसको बेसिकली इसको तुम देखोगे तो यहाँ से तुम देखोगे तो जीरो प्लस ट्वेल्व और ये फाइव वाई की वैल्यू रख दो फाइव वाई माइनस जीरो, तो फाइव वाई माइनस जीरो तो तुम देखोगे फाइनल पोटेंशियल स्टील सिक्सटी रहा। तो इसमें भी फाइनल पोटेंशियल कितना आया, साठ ही आया, जीरो से फाइव ये वाला। तो this is basically the complete B part two. तो लंबा सवाल है। अब पार्ट सी, तो पार्ट सी में देखते हैं, हाँ क्वेश्चन बड़ा है बच्चों। तो पार्ट सी में क्या करें, पहले इस क्वेश्चन को हम समझ लेते हैं। तो पार्ट सी में ये कहते हैं कि find the change in gravitational potential energy if the mass of two K G taken from origin to point twelve comma five. तो ट्वेल्व कामा फाइव पर change in gravitational potential energy हमें निकालना है। तो एक मास को जो टू के जी का था, find the change particle two K G taken from origin to twelve comma five, मतलब इस ये जो यहाँ पर जो ओरिजिन पे था, अच्छे से इसको समझना, तो जो, जो यहाँ ओरिजिन पर, यहाँ पे ओरिजिन पे टू, टू के जी का मास था, ये जो टू के जी का मास है इसको मैं, हाँ चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी एक कितना कोऑर्डिनेट है बोलो, फाइनली ट्वेल्व कामा फाइव पर ले गए पॉइंट पी पर, तो इससे कोई मतलब नहीं है, ये ऐसे ले गए। तो यहाँ से चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी मतलब इसकी पोटेंशियल इनिशियल है और इसकी फाइनल है, तो हमें चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालना। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का क्या मतलब होता है भाई, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का मतलब होता है एक minute, find the change in potential energy of particle to gain from origin to, हाँ तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी ही निकालना है। तो ये बात, हाँ तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालने का तरीका क्या है भाई, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी अगर निकालोगे तो work done, work done is equal to, बड़ा सवाल है, घबराना नहीं बच्चों, तो work done is equal to work done by external agent is equal to plus change in potential energy, और work done by conservative by gravitational, work done by gravitational field, तो gravitational field जो वर्क करती है, कंजर्वेटिव फील्ड जो वर्क करती है, work done minus change in potential energy. तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं वर्क डन निकालूं तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी मुझे पता चल जाएगा। तो चलो अगर मैं वर्क डन यहाँ निकालूंगा तो वर्क डन निकालने के लिए is equal to change in potential energy मैं एक्सटर्नल एजेंट का निकाल लेता हूँ, अपने आप नहीं जाना रहेगा। तो change work done is equal to force dot D R होता है, तो फोर्स डॉट डी आर, तो इसका मतलब ये हुआ कि चेंज इन जो पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगा बच्चों, फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है, एम और electric field D dot D R, तो electric field dot D R. अब यहाँ तुम देखोगे तो दोनों टू डायमेंशनल है, तो दोनों टाउ इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल की वैल्यू रख देता हूँ तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो यहाँ से मास एम, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी है बोलो, तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू है वो आ जाएगी, पहले देखो पहले से दिया हुआ five I cap plus twelve J cap और टू डायमेंशनल है तो dot D X I cap plus D Y J cap ये वाला। तो तुम अगर देखोगे तो इसको जब सॉल्व करोगे तो आ जाएगा मास तो टू के जी आ जाएगा और ये ब्रैकेट में इंटीग्रेशन बनेगा फाइव डी एक्स और plus integration of twelve D Y, और लिमिट जो जाएगी एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक चेंज हो रही है, तो देखो ओरिजिन पे था तो x is equal to zero से x is equal to कितना आया ट्वेल्व, और x is equal to zero से x is equal to five आया। तो फाइनली अब कुछ नहीं करना है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी यही है प्यारे बच्चों। अब इसको हमें सॉल्व करना पड़ेगा, तो टू मल्टीप्लाइड बाई, और ये ऐसे ही रहने दो, टू से सभी में मल्टीप्लाई हुआ है, फाइव इधर कॉमन आ गया, ये ट्वेल्व माइनस जीरो आ गया, प्लस इधर ट्वेल्व कॉमन आ गया, फाइव माइनस जीरो आ गया। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो देखो क्या मिलता है। तो ये यहाँ से सॉल्व करने के बाद यहाँ क्या मिलता है, इसको मैं इधर लिखता हूँ, तो देखते हैं इधर क्या मिलता है। तो finally change in potential energy की जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है टू से इधर मल्टीप्लाई हुआ और इधर आ जाएगा साठ और प्लस और इधर आ जाएगा साठ। तो इसका मतलब ये हुआ कि टू मल्टीप्लाइड बाई साठ साठ एक सौ बीस होता है, तो मतलब एक सौ बीस मतलब दो सौ चालीस joule change in potential energy या वर्क डन हुआ होगा। तो 240 जूल जो प्लस आया तो this is basically the work done किसका है, एक्सटर्नल एजेंट। तो यहाँ पर एक बात मैं कंफर्म कर दूँ, work done by external agent, external agent का मतलब होता है you me and like this. तो work done by external agent change in potential energy की प्लस वैल्यू, मतलब ये आ जाएगा प्लस टू हंड्रेड जूल। और work done by gravitational field, work done by gravitational field या कंजर्वेटिव फील्ड, मतलब इसके अपोजिट है ना, अपने आप तो थोड़ी जाएगा भाई माइनस। तो ये भी एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट यहाँ से हमारा क्लियर हो गया। और ये यही जानना चाह रहे थे कि लोग इसको समझ पाते हैं कि नहीं समझ पाते हैं, तो बहुत बड़ा सवाल है, अभी भी इसका एक पार्ट बचा हुआ है। तो पार्ट डी क्या कहते हैं उसको हम लोग पढ़ते हैं। पार्ट डी में कहते हैं find the change in potential energy if the particle is taken from twelve comma zero to zero comma five, मतलब ट्वेल्व कॉमा जीरो से जीरो कॉमा फाइव पे जाते हैं तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, तो इसको भी हमें निकालना है। तो अब चलो, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी जो है, अगर तुम देखोगे इस सवाल को पार्ट डी अगर करोगे तो डी पार्ट तुम बहुत आसानी से कर सकते हो। तो डी पार्ट तो ऐसे भी कर सकते हो, देखो डी पार्ट आप ऐसे भी कर सकते हो। तो ये जो है देखो ये वाला जो पॉइंट है वो है ज़ीरो कामा फाइव और ये जो पॉइंट है वो ट्वेल्व कामा फाइव है। तो यहाँ पर पोटेंशियल इनिशियली कितना है ज़ीरो, और इस पॉइंट का पोटेंशियल पहले ही हम लोग निकाले थे बोलो सिक्सटी, और इस पॉइंट का भी पोटेंशियल सिक्सटी था। तो चेंज इन पोटेंशियल अगर किसी भी पॉइंट से अगर तुम ले जाते हो किसी पार्टिकल को तो चेंज इन पोटेंशियल जो है वो जीरो आ जाएगा। तो change in potential energy is equal to mass M multiplied by change in potential, तो जीरो। तो ये ऐसे भी इसको कर सकते हो, बाकी आप इसको सॉल्व भी कर सकते हो, क्योंकि ये देखो साठ आया था, हम लोग सॉल्व किए थे तो सिक्सटी आया था, तो दोनों पॉइंट का सेम आया था सिक्सटी सिक्सटी, तो ऊपर में देखो सॉल्व हुआ है। या नहीं तो अगर आप, आप ऐसे खुश नहीं हो तो आप डायरेक्ट फार्मूला भी लगा सकते हो, या अगर आपको मैं पढ़ा ही रहा हूँ तो आप भी क्या याद रखोगे, तो आप डायरेक्ट इसको फार्मूला भी लगा सकते हो। इनिशियल पॉइंट कितना था, तो इनिशियल पॉइंट था ट्वेल्व कामा जीरो, तो ट्वेल्व कामा जीरो से फाइनली कहाँ ले जाना है भाई, फाइनली ले जाना है जीरो कामा फाइव। तो जो वर्क डन आ जाएगा वो minus times change in potential energy conservative field का आ जाएगा। तो ये जो वर्क डन आ जाएगा वो वर्क डन की वैल्यू क्या आती है, तो वर्क डन इक्वल टू होता है वर्क डन तो force multiplied by D R, तो फोर्स की वैल्यू कितनी होती है, mass multiplied by electric field dot D R. अब इलेक्ट्रिक फील्ड और मास का मल्टीपल, मास को साइड में ले लो और इलेक्ट्रिक फील्ड ये, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसको इंटीग्रेट कर दो। इलेक्ट्रिक फील्ड कितना था बोलो, इलेक्ट्रिक फील्ड था five I cap plus twelve J cap यही था, और plus dot d x i cap और डी वाई जे कैप। तो ये यहाँ से तुम देखोगे तो ये वाली जो चीज़ है और ये, तो इसका डॉट ले लोगे तो मास को साइड में रखो और ये आ जाएगा फाइव डी एक्स इंटीग्रल और प्लस ये ट्वेल्व और डी वाई, और लिमिट जाएगी। अब इसकी जो लिमिट जाएगी कहाँ से कहाँ, एक्स की वैल्यू चेंज हो रही है, बोलो एक्स की वैल्यू चेंज हो रही है ट्वेल्व टू, ट्वेल्व टू ज़ीरो, और वाई की वैल्यू चेंज हो रही है ज़ीरो टू फाइव। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो देखो कितना आता है। तो सॉल्व करने के बाद जो है ये मास जो है टू आ जाएगा और ये आ जाएगा फाइव बाहर आ गया तो ज़ीरो माइनस ट्वेल्व और प्लस ये ट्वेल्व बाहर आ गया फाइव माइनस ज़ीरो। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो टू तो ये आ जाएगा माइनस बारह पच्चीस साठ और प्लस ये साठ, तो साठ साठ एक दूसरे को ख़त्म कर दिए तो ज़ीरो। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी जो है वो आ जाएगा ज़ीरो, मतलब कोई वर्क ही नहीं होगा। तो work done is equal to change in potential energy is equal to zero. आप दोनों मेथड से लगा सकते हो। तो it was a very lengthy problem. तो आई होप कि ये बात आपको समझ में आ गई हो बेहतर तरीके से कि एक्सटर्नल का वर्क डन कितना होता है, ग्रेविटेशन का वर्क डन कितना होता है और पोटेंशियल फील्ड में रिलेशन क्या होता है। ये क्वेश्चन सब कुछ क्लियर कर देगा।